विश्कार दोस्तों देगे हनमान चालिसा सभी पढ़ते हैं और हनमान जी के भक्त दुनिया में हर कोने में हर गाओं में हर शहर में और यहां तकी विदेशों में भी बहुत हैं तो जित्ते भी हनमान जी के भक्त हैं जो हनमान चालिसा पढ़ते हैं एक चीज उनमें सब में क देखिए तो कि देखिए कुछ फोटो हैं जो अनमान जी की मना होती है लगाना कि उसकी कुछ नेगेटिव पॉइंट्स आते हैं वो बताऊंगा आगे में आपको कैसे जै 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 हनुमान गुसाई करपा करू गुरुदेव की नहीं हनुमान जी महराज एक ऐसे भगवान एक ऐसे देवता हैं जो अपने भक्त पे गुरू की तरह घरपा करते हैं इनकी लिला प्रमपार है यह जैसे गुरू होता है न वो अपने शिश्टे पर कुछ भी नीचुपाता उसको हर चीज बताता है वो कि इसको हर समस्या बताता है वैसे हन्मान जी महराज अगर आप उनका हन्मान चालिशा का डेली पार्ट करते हैं उनकी भक्ति करते हैं तो वो एक गुरू बनके आप पिक्रपा करते हैं और आपकी हर समस्या का सॉल्यूशन करते हैं तो हनमान जी के जो भक्त हैं वो मेरे साथ एक जैश्री राम का जैकारा लगाएं और कमेंट्स में लिखें जैश्री राम और बोलिए बजरंग बली महराज की जै देखिए आज मैं टॉपिक लेका आया हूँ कि हनमान जी के जो भक्त हैं वो हनमान जी की कौन सी फोटो अपन जिनके नजर दोश रहती है जिनके अगर मुष्क करा रहा हूं पर घ्र similarity हृ intense पर ज्यादा अगर नजर दोश की प्रवल्म रहती है कोई भूत प्रेद बादा वगरेंगी प्रवल्म रहती है तो पंचमु की हनमान जी का आप घर में फोटो लगाएं पंचमू की अनंवान जी का फोटो घर में लगाएं ईयाँ और पंचमू की अनमान जी का अपने मेंग papel बहर भी आप ल Castle कि हिम्मत नहीं है किनि नेकेटिव एनर्जी की है आपकी घर में प्रवेश्च कर जाएं पंच एंवानोग अपने फोटो लगाके कै तो पंचमु के अनमान जी की फोटो जरूर अपने घर में लगानी चीए इसके बाद अगर किसी की फाइनेशल प्रवलम आ रही है घर में आपस में कलेश का माहुल बना हुआ है एक दूसरे में प्यार नहीं है गर में परिवार में तो आप चेक कर लिजेगा आपकी घर में पूटो नहीं होगी अगर ऐसा है तो राम दरबार की फोटो ये लाईए जिस में अनुमान जी बैठे हों और राम दरबार में राम जी और माता जी की सेवा कर रहे हो सिता मिया की वो फोटो आपको अपने घर में लगाईए उसको मंडवा के फ्रेम बना के लगाईए ॥ो अपके घर का माहूल देखिए आनन आजयेगा आपको, कि इतना आननद आ जाएगा, मजह मजै आपको कमेंट हे wrong महराज को सब ऐसे मोझ के कृपते सब मनें शणारा की मां। सब रामदर्वार के साथ विशां में सब कुछ हैं वाठ चाहे फाइनेंशल लेवल पर देखिए चाहे सम्मान के लेवल पर देखिए दुनिया सेलूट करती है उनको आज अरब पती करब पती पार्टी हैं कि छोटे से दो जारवे परमंद की से शुरू किया था उन्होंने आज अरब पती करोड पती है तो सब तरह के लोग देख के आपको बता रहा हूं मैं ऐसे नहीं है सब तरह के एक्सपिरेंस करके फिर आपको बता रहा हूं मैं तो जिनके घर में कलेश रहता हो दंधाने की समझ्या रहती हो उनको श्री रामदरवार हनमान जी के साथ रामदरवार में सभी आते हैं वो अपने घर में जरूर लगाना जीए इसके अलावा जो बच्चे हैं पढ़ने वाले पढ़ने वाले बच्चे हैं कुछ आप ऐसा काम करते हों जिसमें आप बुद्धिक रूप से आपको वो चीए एनर्जी चीए शांती चीए और आपकी बुद्धी तेज चीए ऐसा को आप काम करते हों तो आपको मैं बता रहा हूं एक बहुत ही बढ़िया अनमान जी का एक चित्र है यह वाला चित्र आप देखिए अनमा अच्छा अगर आपको यह लक्ष लेंगे चल रहे हूं जिन दीगी में डिक्स को पूरा करने में आपको समझ्य आ रही हो तो आपको हर्मान जी का जो परवत उठाते हुए ऐक चित्र है वह आप लगा सकते हैं और उठाके चलते वह नहीं सिफ जो परवत लेके उठाते है परवत हो, कि फोटो सी आपको शुट भी ते आप में इस में दिखाया, कर्वे कि फोटो करते हैं लोगा सकते सब्सकत необходимо तोडी से नेगेटिवेन लगाँ जाए गर में जाते हैं चारो तरफ आग्नी लगाके और फिर वाहं से वो निकलते है तो वो कहीं नकहीं एक negativity उसमें आरी है वो आपने लगाएं तूसरा भगवान जब क्रोध करें अन्मान जी महाराज क्रोध क्रोध की फोटो आपको नहीं लगानी चाहिए कि को कि एक्रोध का तो आप हम करी नहीं सकते सामना कैंत को शके ऐनकी क्रोध में इतना पावर है तो सोचे आथ इत्लिके तहित्हृंघ को मैं चाहूंची थे पूझा था पन traces पिए और उन्हों अगया दे ती आप जाके पताग हें वह पितामम अगया नहीं होग जब तक उनकी यागए होग सब्सटक तो नंके और यिए नमन है कि真的ो माराच पर अग्वाण। श्री राम, सीथामममाता की कटीए कोटीएवन। तो मैं आपको ने टोपिक पर आता हूं दुबारा कि आपको इस तरह की फोटो नहीं लगानी चाहिए और इसके अलावा आपके लंका देन की फोटो नहीं लगानी चाहिए बाकि आप सारी फोटो ये लगा सकती है बहुत अच्छी अन्मान जी की सेवा कीजिए आप एक करें वो सिनिवार से नमान चलिदेगा पाठ करें फिर इसको कन्टीनू करते रहें है और इसके अलावा हम आपको हनमान जी के हमेशा बुंदी का भोग लगाएं बुंदी बहुत प्रिय है उनको देशी की के बुंदी का भोग लगाईं जहां तक हो सके बुंदी के लड्डू का भी लगा सकते हैं और बर्फी का भी भोग लगा सकते हैं देखिए परिशाद के रूप में तो यह मेरा टॉपिक था आज का अगर आप कोई भी आपको समस्या हो समस्या में इसकोई भी आपका कुश्चन हो कुछ जानना चाहते हूं आप अनमान जी के समन्द में देखे वैसे तो मैं खुद अनाडी हूं क्योंकि इश्वर को जानना तो बहु को जरूब बताऊंगा आप मुझे कमेंट कीजिए और प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए आपके बंदूओं के अंदर जो भी खनमाचा फोटो लगाते हैं तो वो कैसी फोटो ने लगानी चाहिए इसके बारे में जै श्री राव जै वालाजी मालाजी